जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं Defence gyan यूट्यूब चैनल। 27 जून को जम्मू में जो एयरफोर्स स्टेशन है वहां पे दो धमाके हुए ड्रोन की मदद से और भारत पे जो है पहली बार जो है ड्रोन से हमला किया गया। उसके बाद भारत में बहुत ज़्यादा चर्चाएं हुई। जो हमारे इंटेलिजेंस विभाग है, जो हमारे देश की जो एयरफोर्स है और जो मिलिट्री है, वो सारे के सारे बहुत ज़्यादा चिंतित हो गए कि किस तरीके से जो ड्रोन होते हैं इनसे निपटा जाएगा और इनके द्वारा जो हमले होते हैं उनसे किस तरीके से निपटा जाए। बाकायदा प्रधानमंत्री जी ने भी इसके लिए एक मीटिंग की थी। तो आज हम इस वीडियो में जानेंगे top three anti drone technology के बारे में जो कि दुनिया भर में यूज हो रही है। तीसरे नंबर पर जो एंटी Drone सिस्टम है उसको कहते हैं DroneGun. जो DroneGun होती है ये खासकर इस तरीके से डिजाइन की जाती है कि इसका जो साइज है काफ़ी ज़्यादा कॉम्पैक्ट होता है, एक असॉल्ट राइफल या एक राइफल की बराबर। इसका जो काम होता है ये काम करती है जो यूजर होता है और जो ड्रोन होता है उसके बीच में जो सिग्नल एक्सचेंज हो रहे होते हैं ये उनको कट कर देती है। कट करने का मतलब ये है कि जैसे यूजर यूज कर रहा है ड्रोन को और रिमोट के जरिए वो कंट्रोल करता है, तो ये क्या करती है, जैसे ही जो ट्रूप्स होते हैं उनको दिखता है कि ये ड्रोन उड़ रहा है ऊपर, तो ये जो है उस एंटी ड्रोन जो गन होती है, DroneGun को जो है टारगेट, यानी ड्रोन जो है टारगेट होता है उसकी तरफ टारगेट करके ये उसको यूज कर देते हैं। तो उसके बाद जो है इसमें से इस तरीके के सिग्नल इमिट होते हैं, जैमिंग सिग्नल। ये जो है ड्रोन और जो यूजर होता है उसके जो सिग्नल एक्सचेंज हो रहे होते हैं उनको ये कट कर देता है और जो ड्रोन होता है अपना कंट्रोल खो देता है और हवा में से गिर जाता है जमीन के। DroneGun जो है काफी ज्यादा उपयोगी होती है और उनको डर होता है कि दुश्मन के जो ड्रोन्स होते हैं उनके ऊपर उड़ेंगे और हमला कर देंगे और उनको नुकसान पहुंचा देंगे, तब जो है DroneGun काफी ज्यादा फायदेमंद रहती है। क्योंकि जो एंटी Drone सिस्टम होता है उसको आप हर जगह नहीं ले जा सकते, लेकिन जो DroneGun होती है इसको साथ ले जा।
बढ़ने से पहले
अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए डिफेंस हथियार से रिलेटेड जो भारतीय सेनाओं से जुड़े हथियार होते हैं उनसे जुड़ी जो डिफेंस अपडेट्स होती हैं उनसे रिलेटेड वीडियो बनाते रहते हैं। तो प्लीज हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी दबा लें। आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया। दूसरे नंबर पर है डिटेक्ट एंड जैमिंग सिस्टम।
दूसरे
इसमें क्या होता है कि ये एक जगह पे जो है फिक्स रहता है, जैसे कि कोई मिलिट्री बेस है या एयरफोर्स स्टेशन है, इसको वहां पे फिक्स कर दिया जाता है। इसमें जो है रडार होती है, रडार जो है काफ़ी ज़्यादा स्मॉल से स्मॉल जो ड्रोन्स होते हैं उनको भी डिटेक्ट कर लेती हैं। तो ये क्या करती हैं कि जैसे ही ड्रोन जो आता है इसकी रेंज में ये उनको डिटेक्ट कर लेती हैं, इनकी जो रडार्स हैं कि ये एक ड्रोन आ चुका है। तो उसके बाद जो होता है जो ऑपरेट कर रहा होता है इस एंटी Drone सिस्टम को, यानी डिटेक्ट एंड जैमिंग सिस्टम को, वो समझ जाता है कि एक ड्रोन आ गया है। तो उसके बाद सेकंड जो सिस्टम होता है वो ऑटोमेटिक ही जैमिंग सिस्टम होता है। वो जैमिंग सिस्टम उस ड्रोन को जो है सिग्नल जो एक्सचेंज हो रहे होते हैं उनको कट कर देता है। तो इसके बाद जो ड्रोन होता है वो जैसे ही सिग्नल उसके कट हो जाते हैं, जो यूजर उसको उड़ा रहे होते हैं उनके बीच का जो है संपर्क कट जाता है, तो ड्रोन अपने आप ही अनियंत्रित होकर हवा से गिर जाता है जमीन के ऊपर और अपने आप ही नष्ट हो जाता है। ये सिस्टम काफ़ी ज़्यादा यूज किया जा रहा है इसराइल और अमेरिका द्वारा, और भारत भी जो है इस पर काम कर रहा है और काफ़ी हद तक जो है ये डेवलप हो चुका है।
पहले नंबर
नंबर पर जो एंटी Drone Technology है इसको कहते हैं डिटेक्ट एंड डिस्ट्रॉय, यानी डिटेक्ट करने के बाद जो ड्रोन्स होता है उसको डिस्ट्रॉय कर दो, यानी किल कर दो। तो इसमें जो है रडार्स लगी होती हैं और जो है एंटी ड्रोन मिसाइल्स भी लगी होती है। जैसे ही जो ड्रोन होता है रडार की रेंज में आता है, रडार उसको डिटेक्ट कर लेती है। जैसे ही रडार डिटेक्ट करती है उसके बाद जो सारे सिस्टम्स हैं इसकी पाथ और जो इसकी ट्रेजेक्ट्री है उसको जो है ट्रैक कर लेते हैं और जो एंटी ड्रोन मिसाइल होती है उसको निर्देश दिया जाता है और मिसाइल फायर हो जाती है और मिसाइल फायर होने के बाद जो है ड्रोन को जो है नष्ट कर देती है। और ये जो है सबसे ज़्यादा यूज किए जाने वाला सिस्टम है, इसको इसराइल जो है सबसे बड़े पैमाने पे यूज करता है। जैसे ही ड्रोन डिटेक्ट होता है, एंटी ड्रोन मिसाइल फायर होती हैं और जो ड्रोन होता है उसको हवा में ही नष्ट कर दिया जाता है। इसकी भी जो रेंज है करीब करीब पाँच से लेकर दस किलोमीटर के बीच में। तो डीआरडीओ ने भी इस तरीके के सिस्टम को, डिटेक्ट एंड डिस्ट्रॉय सिस्टम को डेवलप कर लिया है, जो तीनों सेनाएं उनको बता दिया गया है और उनके द्वारा यूज भी किया जाने वाला है बहुत जल्दी नियर फ्यूचर में।
होती
इसराइल अमेरिका इनको बहुत पहले ही बना चुके हैं और काफ़ी ज़्यादा यूज करते हैं। तो यही थी वीडियो मैंने जिसमें आपको बताया है top three anti drone technology के बारे में, जिसमें से मेरी जो फेवरेट है वो DroneGun है। आपकी कौन सी है कमेंट करके जरूर बताइए। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी।
है।
अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।